नमस्कार दोसूं आपशिबी का बहुत बहुत श्वागते दोसूं आफी चाहती हूँ बताना तू नहीं चाहती थी लेकिन ये बात जानना आपशिबी के लिए बेहद यावशक है जिया दोसों हम आप शिबी को बता दे कि गलशी आप शिबी के जुनकाल में बहुती बड़ी घटना होने वाली है दोसों ये बड़ी घटना आप शिबी के जुनकाल में आने वाले पूरा शमय को बदल देगा जीवन दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि आज के इस वीडियो को बिल्कुल ही मिशुमत कीजेगा और रहने सुरू से लिए करन तक ध्याँच देखिएगा क्योंक दोस्टों आप शीवी को पता दें कि जो भी जात घाच के इस वीडियो को मिश करेगा वो कल नहीं बलकि आने वाला पूरा जीवन भर पसद आएगा जेहां दोस्टों क्योंकि कल शीवी के जुनकाल में कुछ़े से शुब ग्रहों के स्तितीव बनने वाली है शुभियों का डिर्मान होने वाले हैं जिनसे दोस्वों आप शिवी का पूरा जीवन बदल जाएगा जिया दोस्वों और कल से आप शिवी के जीवन काल की एक नए दोर की शुरुआत होने वाले है जहां पर आपको बहुत अच्छी खुशगवरी मिलने वाली है जिनसे दोस्वों आप शिवी का आने वाला जीवन बिल्कुल ही परिवर्तन होने वाला है जिया दोस्वों जोची आपने कभी सोची नहीं थी दोस्वों वे विड़ी घटना भी कल से आप शिवी के जुनकाल में होने वाली है इसलिए दोस्तों हम आप शिवे को बता दें कि आज का यह है वीडियो आप शिवे के लिए बहुत यदाभा के शाली भी रहेगा जो भी जाता कि इन्हें अंत तक देखेगा वो कल शिय अपने जुनकाल में धनिशे माला माल हो जाएगा जुनकाल में शारे प्रिशानी अखत मों जाएंगी और जिस चिस की चिंता है आपकी जुनकाल में हमेशा लगे रहती है शब शे पहले उनका चिंता आप शिवे की जुनकाल से हट जाएगा जिया दोस्तों इसलिए वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और इन्हें अंति तक देखिएगा जिया दोस्तों आप शिवे को शब शे पहले बता दें कि दोस्तों याश्मे गरहों की स्तिती बहुती महत्पुन बनने वाली आप शिवे के लिए यश्मे भगवान शनिदेब आप शे परिशन हो चुके हैं और धनकी दिमातलक्ष में आपके उपर यश्मे परिशन हो चुकी है हजिया दोस्तों आप शिवे को बिता दें कि यश्मे गरहों की जो इस्तिती है दोस्तों बुद्ध और गुरु आपके लिए बहुती लाब की दितित धर्सा रहे हैं जे दोस्तों यश्मे शुक्र आपके लिए लाब के शात्मे भाव में हैं और दोस्तों गुरु भी यश्मे आपके राशेशे शात्मे भाव में हैं यानिकी दोस्तों लाब के नए नेमों के आपको एक शाहत मिले वाले हैं और दोस्तों जब गुरू और बुद्ध एक शाहत इसे चमतकार करते हैं शादिशाद सुकुर जब आपकी शाहत अच्छे है दोस्तों इन तीनों की यूतिशे बड़े ही राज यूप का निर्वान होता है और दोस्तों यश में गजी के श्री नाम का राज यूप का निर्वान होगा जो कि दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में शुक्ष्रमर्दी भी लाने वाले हैं धन भी लाने वाले हैं शयदिशा दोसों यह शबार को कुछ महत पून बाते एंके सब्सक्रा में से थोड़ा शबियु कूछ देना है और दोस्तों इस वीडियो में हम जो भी महत्पुन बात आप शिवी को बताने वाले हैं जो भी महत्पुन जरकारी हम आप शिवी के लिए लेका रहा हैं दोस्तों बश आप उन्हें ध्यान से अंत तक देख लीजेगा दोस्तों अगर आप इन्हें अंत तक एक बार तो दोसों हम इस बात की गैरेंटी देते हैं कि आपके जुनकाल में जो भी प्रिशाने पिछले कईश में से चली है दोसों उनसे आपको मुक्ति मिल जाएगी और जो भी मुश्यूबत पिछले कईश में से शत्रू आपके जुनकाल में डाल रहे हैं जिन से शत्रू काम्याब हो जाते हैं दोस्वों ये शारी बाते हम आपको बताने वाले हैं जिया दोस्वों शत्रू आपके जुनकाल में आपको परिशान करने में काम्याब आखिर क्यों होते हैं दोस्वों उनमें आपके ही गलती होती है जिया दोस्वों लेकिन हर बार आपके यह भरोशा ही आपको तोड़ देता है जे दोस्व दोस्व आपको एक्किन अगर नहीं हो रहा है तो दोस्व आप थोड़े शमय पहले में जांक कर देखिएगा दोस्व पिछले शमय आपने जिनके लिए बहुत ज्यादा कुछ किया है जिनके लिए दोस्व आपने अपने जिनकाल में शब कुछ किया है जिनके लिए आपने दिन रात एक कर दिये है जिनने खुश करने के लिए आपने अपना दिन अपना रात नहीं देखा है दोस्व अपने अर्मानों का भी गला आपने दबा दिये हैं जिने खुश करने के लिए और दोस्वों वह व्यक्ति है आपके लिए बुरा बन गया है वह व्यक्ति आपके लिए दुश्मन बन गया है और दोस्वों वही व्यक्ति आपको धोखा भी दे रहा है दोस्वों ये शिक लिया है अगर आपके शाथ हो रही है तो दोस्वों आपको इशार नहीं शोचना है कि वह व्यक्ति वैशा था यह व्यक्ति वैशा नहीं होगा दूसरों हम आपको इस कल्यूग का एक मंत्र बताते हैं कि कल्यूग पर जितना भी व्यक्ति है भगवान श्री किशने खा है कि कल्यूग पर कोई भी व्यक्ति व्यक्ति नहीं इसलिए दोसों शारे लोग अपने मतलब शेही कारे करते हैं कल उनके लिए क्या अच्छा हो तो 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 तुरांत आपس पीछा चुड़ाकर भाग जाएंगे जे हैं दोसों यज़ आए आपकी शाथ हुआ भी है जे दोसों, पिछले केशमे से आप जिनकी मदद कर रहे हैं जिनकी भी आप इतने शारे मनो कामनाई पूरे किये हैं जिनको आपने शंकट से बाहर निकाल ले हैं बहुत शारी परिश्चरम करके अपने जुनकाल की इशारी कमाई उनके पर दे दिये हैं उन्हें शंकट से मुक्त करने के लिए और दोस्वों जब आपकी वारी आई है जब आपके उपर शंकट आई है तो दोस्वों वह वेक्ती दुम दबा कर भाग गया है एक प्रकार्शे कहें तो दोस्वों वह वेक्ती पीड देखा कर भाग गया क्योंकि दोस्वों वह जानता है कि आपकी शाथ रहने शुनका कल खराब हो जाएगा क्योंकि उनका कमाया धन आप ले लेंगे आपकी मुशिपत में बाहर आते आते दोसों उनका बहुत शारे धन खर्श हो जाएंगे दोसों ये सब चीज़ां को देख कर वो आपकी आगेश ही निकल गए वो आपके हाथों से अपना हाथ चुडा लिए तो दोसों बश आपको अपने जुनकाल में ये सबसे बड़ी जो गलती होगी दोसों इन्हें आपको नहीं करना है भूल कर भी नहीं करना है कि दोसों किशी के भी उपर इस कल्युक में आपको आँख मुंद कर भरुशा नहीं करना है दोसों दोसरा जो आपकी गलती होती है कि दोसों आप जब भी कोई कारी करते हैं जब भी कोई बड़ा कारी करने वाली होते हैं तो दोस्वं उनकी जो ढिंडोरा आप पिटने लगते हैं खारी शुरूब होने शेपहले दोस्वं उनका आप जो उलेक हरकिशी के शामने कर दिते हैं जो भी आपके जुनकाल में व्यक्ति होता है, जो भी आपके शाति व्यक्ति होते हैं, तो दोस्तों, अब आपको जुनकाल में इशार नहीं कर रहा है, चाहिए दोस्तों, कोई भी रिष्टेदार हो, कोई अपना शम्बंदी हो, कोई भी शगाव, दोस्तों, जो भी कार आप इतनी खामोशे शेकरों की शुपलता सोर मचा दे जी हैं दोसों कि दोसों खामोशे शे मेहनत करने वालों को ही शुपलता मिलती है और जो पहले से शुर करते हैं शराबा करते हैं दोसों उनको शुपलता नहीं मिलती इस बात का ध्यान रखें इसलिए दोसों जो भी कार कर रहे हैं कार शुरुआत की जो भी बात है आपकी जुनकाल में हैं दोसों उन शबी बातों को आपको अपने ही दिल में दबा कर रखना है किशी के शामने उजा कर नहीं करनी है दोसों यह आपकी जुनकाल की दूसरी बात है जिने आपको धियान म यह हैं कि दोस्वों अगर आप तोटके पर यकिन करते हैं तो दोस्वों इशा नहीं है कि दोस्वों अगला व्यक्ति भी उन्हों पर यकिन करता है इसी दोस्वों आपका जो कर्म होता है दोस्वों वह टूट जाता है जिए दोस्वों इसलिए आप जितना इश्वर पर यक करनी है जब तक आपका काम नहीं पूरा हो जाता जी यह दोस्तों इन बातों का द्यान रखना है तो आई दोस्तों से के शाथ हम आपको बताते हैं कि यह सब बातें आपके लिए बहुत ही जानना जरूरी था शाथ चाहत एक और बड़ी बात आप शुबी को बताते चले कि द तो दोस्तों यह आपके लिए बहुत जादा जरूरी है कि information पर नए हैं चेनल से अभी तक नए जुड़े हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप इस चैनल से जुड़ जाएं ज्ये दोस्तों यह आपके लिए बहुत जादा ज़रूरी है इस्ष्य बहagan बलेनात और माहामली ध मां-जी का आशीव अश्रवात आप शबी को प्राप्त होगा chief दोस्त ओन्य शबी के लिए बहुत इतियों का फ्यों कितने जाता है जिन से उन्शवी का घर प्रिवार के साथ जुड़ाएं और दोस्वों आपके लिए भी हम इश्वर्षी प्रात्ना करेंगे हैं जीया दोस्वों तो एदोस्वों से के शाथ हम आपको बता दे कि कल से आप शिव की जुनकाल में कौन-कौन केसरी नाम का युग का निर्मान होगा जिन से आप शिव की जुनकाल में धन, शुक, शंपति, शभी की प्राप्ति होगी शमाज में आप शिव का मान शमान बढ़ने वाले हैं जीया दोस्वों और यश्व में आपको बड़ी-बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जीया दो दोस्वों कौन-कौन से बड़ी-खुशकबरी आपको मिलेगे कौन-कौन से चेत्रों में हम आपको शभी के बारे में विस्तार शिव बात करेंगे बश आप आगे वीडियो को ध्यांश देखते रहेगा दोस्वों हम आप शिव को बता दें कि यश्मी माता लक्ष्मी का शिवे की जुनकाल में शदेव बने रहेंगे जिहां दोस्वों क्योंकि कल से आपको अपने जुनकाल में कुछ उपायों को भी करना है जिहां दोस्वों इसलिए वीडियो को अंतर तक दखीते का हुपाई भी हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों सबसे बिले आपको बताएं कि यश में आपको खिश्मत का पूरा पूरा शाथ मिलने वाले हैं, मन चाहा शबलता यश में आपको मिलने वाले हैं, शमें आपके लिए बहुती महत्मुर रहने वाले हैं, गरों के जो इस्तिती है, बुद्ध शुक्र और जो यश में गुरु के स्तती है दोसो इन में शंतान शुक्की आपको पराप्ती होने वाली है शंतान से कोई बड़ी खुशक supplementalी यश्मे आपको मिलने वाली है यश्मे आपके घर में कोई मांगली कारिकरम भी होने की शम्हना बन रहाई है या फिर युजना भी बने की दोस्तों शब्षे पहली बड़े आश्य में आपको बात पता दें कि बुजरुगों के अशिरवास ये आप शुबी का घर में शकार्त्मक उर्जा बना रहेगा दोस्तों अश्य में आपको अपने घर में बड़े बुजरुगों का शमान करना है उनका आदर करना है उनका आशिरवाद आप शिवी को प्राप्त करना है इंशे दोस्वों आप शिवी की जुनकाल में शिवी को प्राप्त करना है इंशे आपके मेहनत का अफ़ल आप शिवी को मिलने में अशानी होगे इंशे दोस्वों गुरू भी अच्छे होते हैं जे द जूर्गों को बिल्कुली आदर शमान करें, दोस्वों उनके अश्रबाद को लिए, इसे दोस्वों गुरु अچछे होते हैं, और दोसरों गुरु के अच्छे होन शेत धन वयबव, सब कुछ मिलते हैं जी दोस्वों, और यश में आपके परिवार का पूरा शियुग आपक याश में आपको कहीं शे कोई शुब समचार भी मिल सकता है दोस्तों याश मचार धन प्रापती का हो शकता है शंतान प्रापती का हो शकता है या फिर नौकरी प्रापती का भी हो शकता है दोस्तों कोई शुब समचार आपशिवी के जुनकाल में कलस से आने वाले हैं जिसे दोस्तों आप शिवी के खुशियों का कोई ठीकाना नहरेगा, घर पिरवार में खुशियों का माहल बना रहेगा, दोस्तों यश में विद्यारतियों को ध्यान देने के उशकता है, पढ़ाय के परति आपको अकर्चित रहने की आवशकता है, दोस्तों पढ़ाय करें बहुत तो दोसों जो भी लोग पढ़ाए के चितर में हैं इन बातों को अध्यान रखें शादिसाद दोसों घर-घर के फरिष्टे की शला आप जरूर लें जिया दोसों शादिसाद आप शिभी को बता दें घर के जितने भी बड़े बुजर को व्यक्ति हैं दोसों उनका शला हैं शादिसाद दोसों आप शिभी को बता दें कि यश में जो भी गरहों की स्थियां होंगी वे आपके पक्च में होंगी दोसों बदलते हुए गरहों की चाल में आपको बहुती बड़ा लाब मिलने वाले हैं दोसों ये गरहों की चाल आपको बहुती बड़ी लाब की प आपके लिए बहुत अच्छा शाबित होगा शादिशाथ दोस्तों ये आपको कुछ बात हो का दिया रखना होगा और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा जोरी होंगे जैंदूसों यश्मी आप किशी भी जो कहीं पर आगर आप बाहर गए हैं तो दोस्तों ये आपके लिए नुक्षाम दायक शाबित होगा तो दोस्तों इस बात का देहन रखेंए शाथ दोस्तों आपको ये अपने कुरोध पर नेंदर रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है याश्मि आप दोस्तों कुरोद की परभावशे बहुत शारी कारे को बिगार सकते हैं जो कि दोस्तों आपके लिए बहुत लिए बड़ा लवदायक शाबित होगा याश्मि शाधी-शाध आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है जल्दवाजी से अगर आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों आप और भी परिशानियों में फंसते जाएंगे इसलिए दोस्तों यह शुमें आप इन बातों कहता लगें साथी साथ दोस्तों आप शुमें को बता दें कि आप शुमी लोग बहुत ज़्यालू परिविर्द्टी के व्यक्ति होते हैं और दोस्तों यह शुमा भी आपके लिए बहुत बार विश्यान कारण बन जाता है कि यौजिये दोस्तों, यह श्यमि में बहुत शार एक जिए लोग होंगे जो दोस्तों आपके के लिएnsinn की दोंग सकते हैं। आपके ऊपर दोस्तों कुछ पेशे के मांग कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों ओिश्ञिमि आपको właściख कर शायदा, नहीं कर रहए है। तो दोस्तों वहाँ भी आपको धोखा मिल सकता है तो दोस्तों यश्मी आपको धन की लेंदेंशी बचना है तो दोस्तों यह आपके लिए बहुत यचा रहेगा शाथी साथ दोस्तों अगर आप कोई कारी मिल जूल कर कर रहे हैं शाति साथ दोस्तों आप शिवी को बढ़ने कि यश्मी आपको लाब होने वाले हैं शाति साथ आपके खर्चे बढ़ने वाले हैं प्रणतु आप शिवी को बढ़ने कि यश्मी आपको फिजुल खर्ची पर नेंतरन करना होगा जिया दोस्तों अगर आप फिजुल खर्ची पर नेंतर नहीं करेंगे तो दोस्तों धनकी दिवी मातल लक्षमी इनसे बहुत ज़्यादा क्रोधित होती हैं जे दोस्तों तो इस बात क्या ध्यान रखेंगें शाथी शाथ खास करके यू आवर की वेक्ति जो भी है मौज मस्ती में अपना शमय को बरबाद ना करें इसे द दोस्तों यश्मय आप अपने केरियर पर बहुत ज़्यदा फोकुश करें यह आपके आने वाले शमय को बिलकुली खुश्यों को लेकर आएगा आपके शारी शपनों को शच करने वाला लेकर आएगा जिया दोस्तों शाथे शाथ शाथ आप शबी लोग प्रेम शुमंद म यह पिर घर परिवार की शहमयती नहीं मिल पा रही थी तो दोस्तों यश्मय घर परिवार की श्यूदी बहुत ही अच्छी है गर परिवार शियो बात कर सकते ही दोस्तों उन शबी का शयूद आप शबी को प्राप्त होगा क्यों दोस्तों यश्मय शुकरज की जो एक प्रकार से कहें तो दोस्व यश्मे आपको अपने जीवन साथी का शुवा बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा उनका श्योग मिलेगा जिये दोस्व शाथ शाथ आप शीव को बता दें कि शेवा भाव शिय शाथी को भी आप परेशन कर पाएंगे मांसिक रूप से आ बहुत अच्छी बात है और एक बात बता दें कि दोस्तों नोग जोंग जिवनकाल में होना श्मानी बात है लेकिन छोटी-छोटी बातों को लेकर दोस्तों आप बिल्कुली अपने जिवनशाति से नहीं रूठें क्यों दोस्तों यह आपके जिवनकाल के लिए बहुती बहुत यह रहेगा और आपके प्रेम शमन के लिए खाशकर बहुत यह रहेगा दोस्तों यह में आपके वहिशाई किरे से जुड़ी बातों पर चर्चा करें तो दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि यह में अगर आप किशी नई काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो दोस्तों उसकार को आप गंभिड़ता से सोचें और दोस्तों निकट भईश में यह आपके लिए बहुत लाब दायक होंगे इस बात का ध्यान रखें तब ही दोस्तों आप कार करें कि दोस्तों शुवारम में अगर आप नहीं सोचेंगे तो दोस्तों भईश में आपको प कदल्सकता है गरन ना-चट्रों की इस्तिती आपके इस incapир shot है बागे का पूरा-पूरा शाथ आप शीब कुँए मिले राख हने वाल होने वाली है उसाह कि नई शूरुवात करने के लिए शमय आपके लिवी बहुत एच्छा है यह वह श् सरकाप लाब मेपड़ वे मोक्य मिलने वाले हैं और दोस्तों उन में आपकी जो भी पकारे हैं वोगी पूरे। यात्रा भी आपके लिए लाववरत साबिध होंगे हैं या दोस्थ में जो लोग नोकरी की तलास कर रहे थे तो दोसो नोकरी प्राप्ति के भी आपके जुनकाल में योग बनेंगे भिरुशगार लोगों को याश्म में मन चाहा नोकरी मिलने वाला है यदि दोस्वों नोकरी शेशमदित कुछ सरकारी प्रिक्षाद आपने दिये है तो दोस्वों उनका प्रिजणाम आपके पक्ष में आशकते हैं बहुत यह समय अच्छा आपके लिए बनेगा दोस्वों आपके जुनकाल में वववार्श श्मंदित या फिर कोई भी रुकावा कार है रुकावा पेशा है दोस्वों वेशारे रुकवे कार आपके पूरेंगरे रुकावा पेशा आपशिवी को वापश मिलने वाले हैं दोस्वों यश्मे पेश्चे की प्रॉप्री शमंदित शमय आपके लिए बहुत यचा चार रहा है जी दोस्तों जो भी आप कार कर रहे हैं जो भी जिनमें आप निवेश कर रहे हैं दोस्तों जारे रखें ये शमय नया वाहन लेने की जो आप कोशिश कर रहे थे तो दोस्तों शमय बहुत यचा है ये शमी आपके लिए उचित योग भी है इसलिए दोस्तों यसमें भागे का कुछ ऐसा आपको शाथ मिलेगा कि आपको नए वहां लेने के शपने भी पूरी होंगे शाथी साथ दोस्तों हम आप शुब को बिदा दें कि श्वास यसमें आपके लिए बहुत इच्छे होंगे जो लोग पिछले करिश में से सुवास को लेकर बहुत ज़्यदा निराश हो रहे थे पेट की शमश्या दर्थ की शमश्या आप फिर बहुत शारेशे महाश्य की कर्ष्ट की शमश्या हो रहे थे तो दोस्तों यश्मी घरों के तितिय आपके इशाथ है दोस्तों यश्मी आप उर्जावान रहेंगे परदू दोस्तों आप शिवी को बतादें कि ज़्यादा कारिका आप तनाव ना ले जिए दोस्तों अपने दिमाग पर ज़्यादा जोर्ब मत देदेगा दोसों इसे आपको थकान मेशुर हो सकता है इसके दोसों आप बिलकुल ही तनाव नान ये आपके लिए बहतर होगा शाधी साथ दोसों आप शीव को बतादें कि कुछ गलत भी हो रहा है तो भी दोसों उनमें आपको अच्छा शोचना है इन्हें मान कर चलना है कि दूस्वों इनसे आपका दिनाव मुकद हो जाएगा कि गर्वों की इस्तिति आपके शायत अच्छी है तो दोषए आपको अच्छा ही इस्तिति देखने को मिलेगा भहुष में इसलिए दोस्तों इस सब चीज़ों को आपको ध्यान में लखना है साथ साथ आपको बता दें कि दोस्तों आपको कौन से उपायों को करना है क्योंकि गर्वों के इस्तिति आपके लिए अच्छी है माता लक्षमी का शाहत आपको मिलने वाले हैं गुरू और गुरू का आपको शाहत मिलने वाले हैं पांच रुपए के लिए लिए बाद हम आपको इश्री बता रही है कि धनकी देवी मादा लक्षमी का वाश इस्त्रियों में होती है और दोस्वं आपको इस्त्रियों का शमान जरूरी करना चाहिए अपने जुनकाल में किसी भी इस्तरी को आपको अपमान नहीं करना चाहिए दूस्तों इस्तरी महान है क्योंक दूस्तों उनके जुनकाल में मातल लक्ष्मी कवाश है जे दूस्तों दूस्तों इस्तरी से जड़ी हैं मैं आपको एक महत्पून बात बताते हैं कि नारी और विरिक्ष दोनों एक जिसे होते हैं, खुश हो तो दोनों फूलों से सजते हैं, दोनों ही बढ़ते हैं और छड़ते हैं, इनकी छाओं कितने लोग पलते हैं, देना देना ही इनकी नेती है, औरों की जोली भरना ही इनकी प्रवत्ती है, धूप और वर्षा शेहन पेड़ की शक्ती है दुख पाकर शहलेना नारी ही कर शक्ती है नारी और पेड़ एक अबुज रिस्ता है जो दोस्ती मिलता जुलता है जो दोस्ती से मिलता जुलता है पेड़ चाहते हैं कि क्युछ पानी और कुछ घाद इस्तरी चाहती है प्यार और शमान जिहां दोस्तों इसलिए दोस्वों आपको इस्त्री को बश प्यार और शमान करना है क्योंको इस्त्रियों में माता लक्ष्मी कवाश है इस्त्री अगर इस धर्ती पर आई है तो दोस्वों वहाँ जग कल्यान के लिए है पुरुशों के कल्यान के लिए ही आई है इसलिए दोस्वों इस बात का ध्यान रखें घर में माता लक्षमी का वाश है तो बस आपको ये गलती भोल कर भी ने करना है दोस्वों उम्मीद करते कि हमारे दिहोई जानकारे आपश्वी को प्रिशन आए है दोस्वों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आपश्वी का धन्यवाद आपश्वी का दिन शुब हो मंगे